इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
हो गए थे सो उनका माइंड बना दिया गया। हम्म। अब हमने पिछले कुछ अरसे से देखा है Pakistan में वही माहौल बनाया जा रहा है, हमारी सोसाइटी का बनाया जा रहा है, इसको ज़्यादा रेडिकलाइज किया जा रहा है। इसमें स्टेट लेवल पे कुछ अनासर हैं, इनके वज़ीरों के कुछ के बयान आप देखें, इवन इनके अपने अपने उस पर हुकूमती स्टाइल पे आप देखें, मैं अब उस पर ये मैं आप कह सकते डिटेल में नहीं जाना चाहता। ऐसा ऐसा हम एक एक उसको मैचिंग क्राउड की तरफ जा रहे हैं, जो India में हमें नज़र आती थी चीज़ें, अब वो Pakistan में नज़र आती। सबसे बड़ा जो अगेन उसमें मुझे नज़र आ रहा है, जैसे India में होता है वहाँ पे आपको याद होगा राम का, हाँ, राम जो उनका था, उनके गॉड जो है, उस पर उनकी बाबरी मस्जिद में मसला हुआ कि यहाँ पे राम की जय पैदाइश है।
हाँ।
उन्होंने कहा जी इनको गिराएंगे। अब सेम मसला यहाँ पे करक में हुआ सर। वो ये कहते हैं कि ये हिंदू बुजुर्ग थे, उनकी समाधि है।
कि यहाँ किसी मुसलमान बुजुर्ग की कब्र है।
उन्होंने कहा नहीं जनाब, यहाँ पे मुसलमान जो है ना उनकी समाधि, अब उस पर उनकी लड़ाई हुई है या what
मुसलमान की कब्र।
कब्र।
ये कब्र है, सॉरी उनकी कब्र है, सॉरी उसकी उनकी कब्र है, उसको लेके और उस पर हंगामा करने वाले कौन है?
हम्म।
मतलब हम तो समझते हैं कि Pakistan थोड़ा प्रोग्रेस कर रहा है, थोड़ा सा तरक्की याफ्ता लोग हो गए, जे यू आई के लोग हैं, जे यू आई के मज़े की चीज़ है, ज़रा जहन में रखिएगा।
शायद इस लेवल इस लिहाज से मैच्योर है।
और उस पर पुलिस का बड़ा शर्मनाक इनका किरदार है, पता था कितने लोग हैं, आपने कुछ भी नहीं किया वहाँ पर।
खामोश रही।
तो उन्होंने जनाब वहाँ पे खड़े होकर, जे यू आई वो है जो देवबंद है, मेरा ख्याल है पूरे का पूरा India में इनके सारे का सारा हेडक्वार्टर है सर, India में है। India में ये सबसे ज़्यादा सेकुलर हैं, ये ये जो देवबंद वाले हैं India में वो सेकुलर हैं और सेकुलरिज्म को सपोर्ट करते हैं। हम ये मुसलमानों को एक दाद दें से वो ये है कि दुनिया भर के जिन जिन मुल्कों में हम रहते हैं, हम चाहते हैं वो सेकुलर मुल्क हों, सेकुलर सोसाइटीज़ हों। यहाँ पे हम नहीं चाहते कि सेकुलरिज्म हो या सेकुलर रिवायात हों या थोड़ा सा लिबरलिज्म, टॉलरेशन या ये चीज़ें, ये हमारा है।
यहाँ पे ये यहाँ नहीं है।
देखेंगे India में भी हम कहेंगे सेकुलरिज्म होना चाहिए, हम उसका आपके सामने कनाडा भी कहेंगे, उसको फ्रांस भी कहेंगे, अमेरिका भी कहेंगे, यूरोप भी कहेंगे, उसको यू ये यूके को भी कहेंगे कि सेकुलर होने चाहिए। लेकिन जहाँ पे हम खुद रहते हैं, यहाँ पे आपके आपके क्रिश्चियंस हों, आपके हिंदूज हों, हमारे सिख भाई हों, दीगर जितनी माइनॉरिटी, उनके लिए जनाब हम कहते हैं नहीं, यहाँ पे तो फिर सेकुलरिज्म का कोई नाम ले ले जनाब, उसके बाद फतवे लगना शुरू हो जाते।
किसी को हम अलाउ नहीं करते। हम्म।
बहरहाल अब मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब भी चुप हैं, उसके बाद जो रिएक्शन आएगा India में इन पे इन पे आके इस पे इन जस्टिफाई जो इन्होंने किया है, जिसकी हम वहाँ मजम्मत करते थे India में कि ये कुछ सारी चीज़ें गलत हो रहे हैं, वो जो थोड़ा सा भी हमें एज था थोड़ा सा, अब ज़्यादा रह नहीं जाएगा।
अब यहाँ पर
आने वाले दिनों में आप देखेंगे हमारी सोसाइटी एग्जैक्टली उसी पैटर्न पे जा रही है, रेडिकलाइज हो रही है, जिसका मुझे खतरा है। आमिर साहब इस पर।
आमिर साहब इस पे क्या रीज़न हो सकती है? क्या जो हमारी लीडरशिप है वो ये चीज़ें करवाती है या उनका इस तरह का रवैया जो हम फॉलो करते हैं?
नहीं, लीडरशिप का अच्छी बात यह है कि हमारे यहाँ एक वाला एक मोर लेस जो है सोसाइटी ने हमारा एक रिवर्सल हुआ है और अच्छा हुआ है ओवरऑल।
अच्छा।
ये इस तरह के वाक़यात उस उसको तोड़ देते हैं उस यकीन को और वो जो कंसेंसस हो गया हुआ है इस तरह का। क्योंकि ये देखें सेकुलर में लफ्ज़ यूज़ इसलिए नहीं करता कि आम आदमी कई दफ़ा उसको ना कंफ्यूज कर लेता है लादीनियत के साथ।
लादीनियत समझ लेते हैं।
एग्जैक्टली
इससे मुराद ये होती है कि दूसरों के अकायद और मज़हब की बर्दाश्त जो कि हर मज़हब के अंदर है, इस्लाम समेत, इस्लाम में तो बहुत ज़्यादा उसके मुतल्लिक कहा गया हुआ है कि बर्दाश्त करना चाहिए उसमें।
हर किसी को एक्सेप्ट करना। हम्म।
तो ये हम बड़ा दरमियान में आप देखें ना, अभी भी इस वाक़े में भी बहुत ही गंदा वाक़या, अगली वाक़या, पर अच्छी उसकी मुस्बत ये है कि फिर भी कि उसको पकड़ लिया गया।
हम्म।
ये जो वहाँ पे मंदिर समाधि जो बनाई जा रही थी, ये जो बताया गया है ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के ऊपर बनाई जा रही थी, ये वहाँ पे लोकल मसला था। फिर अदालतों ने कहा कि इसको बनाया जाए यहाँ पे, ये इनका राइट है। वो जब बन गई तो उसके बाद फिर अब गिराई गई है। तो अच्छी बात यह है कि Supreme Court Chief Justice of Pakistan ने उसका फ़ौरन नोटिस लिया और हमें दिखाया जा रहा था कि वो जो सारे एक्यूज्ड थे वो पकड़े गए हैं और बाकी लोग दौड़े हुए हैं।
उन्होंने नोटिस लिया। हम्म।
और कम अज़ कम ये है कि मीडिया पे मुझे इसकी एक बिल्कुल अक्रॉस द बोर्ड जो है एक मजम्मत की गई है और पॉलिटिकल उसके अंदर से भी मौलाना फ़ज़लुर रहमान क्योंकि खामोश हैं वैसे, और ये कहा कुछ लोगों का ये भी कहना था कि शायद इसमें काफ़ी सारे लोग उनकी पार्टी के हैं, मगर जनरली जो है पार्टीज़, पॉलिटिकल पार्टीज़ के पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम की तरफ से भी इसकी मजम्मत ही की गई है, जो कि कॉन्ट्रास्ट है, कॉन्ट्रास्ट है।
हम्म।
और ये हम इसमें थोड़ी सी जिस तरह उनका मैं साहब हम इस चीज़ के बड़ी प्राइड लेना शुरू और बहुत ज़्यादा दोहराते थे, अपने इंडिया के दोस्तों को भी कहते थे कि ना तो तुम्हारी पहले वो था, अब हमारा हम हमारे यहाँ बेहतर हालात हो गए हैं कि बाबरी मंदिर जो बाबरी
नज़र लग गई है नज़र लग गई उन्होंने। हम्म।
बाबरी मस्जिद।
मस्जिद जो गिरा के वहाँ राम मंदिर जो बनाया जा रहा था, उसमें उनकी सुप्रीम कोर्ट का भी जो फैसला आया वो भी उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट की उनकी भी कोई इज्जत नहीं रह गई।
हम्म।
तो यहाँ एक कॉन्ट्रास्ट तो है कि ये वाक़या हो गया। आज ही फॉर एग्जांपल वहाँ पे इंडिया में मस्जिद गिराई गई है और वो कल गिराई गई है, और वो मस्जिद के जब गिराने में पुलिस की वैन साथ लगी हुई है, उनके सामने ये हो रहा है, और कई दफ़ा वो कर, इस तरह के वाक़यात कराने में पुलिस और इस्टेब्लिशमेंट इंडिया की शामिल होती है।
वहाँ पे भी इस तरह के हालात हैं। हम्म। साथ होती है।
तो हमारे यहाँ कम अज़ कम ये वाक़यात अब कम हो गए हैं, पर जब भी होते हैं तो हमारा एक जो अब हम कहना शुरू हो गए थे कि जनाब हम आपसे अभी बेहतर है, हमने सबक सीखे हैं, तो वो जो हमारा एकता थी इस मसले पे वो थोड़ी सी टूटती है। तो आज ही वो सोशल मीडिया उनका जी देखो ये तो बराबर हो गए, हमारे यहाँ भी ये हो रहा है तो आपके यहाँ भी हो रहा है।
हाँ।
हम्म।
नहीं, हमारे यहाँ फ़र्क है, होना भी नहीं इसलिए चाहिए कि एक तो ये कि हमारे यहाँ वैसे ही बड़ी छोटी सी अकलियत है, यहाँ दो तीन परसेंट की तो टोटल अकलियत है।
कम है।
तो उनको भी जो है उनके यहाँ पंद्रह अठारह बीस करोड़ मुसलमान हैं तो वो उनका एक लार्जर मसला है। तो हमारे यहाँ अगर उनकी भी नहीं हम कर पाएंगे अकलीतों की हिफाजत तो फिर उससे वो जाता है।
हम्म। हम्म।
मगर ये तकलीफ़ बात है। आई होप के चीफ जस्टिस ने बहुत अच्छा ये काम किया और इसको फॉलो अप करेंगे और सबको ये सजाएं होंगी। ये फिर बाकी जो है ना लोगों के लिए इस तरह के जो शिद्दत पसंद इंतशार पसंद लोग होते हैं उनके लिए सबक होता है।
हम्म।
दो चार और भी है, हल्का सा यहाँ कोशिश करते हैं मगर रेटिंग नहीं आती।
अब ज़रा थोड़ी सी रियायत हल्का सा नहीं हो, चंगा अच्छा खासा भला हो चुका है।
वो पेरिफरी में पेरिफरी में दो चार लोग हैं जो कोशिश की जाती है, ना करें।
हम सब यहाँ नेशनल चैनल पे मैं खुद देखा, मैं भी थोड़ा सा एडमिट करना चाहिए, नहीं करेंगे ये चीज़ बढ़ती जाएगी। हमारे कुछ एंकर्स जो हैं वो सिमिलरली मैच करने की कोशिश कर रहे हैं, वहाँ पे इंडियन जो एंकर्स हैं, इंडियन चैनल्स हैं, उनकी आपकी शायद आंख से नहीं गुजरते।
हम्म। उन टोन को कॉपी करने की कोशिश करते हैं।
मैं नेशनल चैनल्स की बात कर रहा हूँ, ऐसा ऐसा कम्पीट की तरफ ये जा रहे हैं।
हम्म।
अगर हम इनसे आंखें चुराएंगे कि नहीं हम कि हमारे यहाँ बिल्कुल चीज़ें वो ठीक है और हम उनकी तरह नहीं है, मेरा ये आपसे राय इस पर डिफरेंट है। हमारे चैनल्स, हमारे कुछ एंकर्स, हमारी यहाँ पर एक अप्रोच, सोशल मीडिया देख लें, एक तो कहता बेड़ा गर्क हो इसका सोशल मीडिया का। मेरे ये ख्याल था कि सोशल मीडिया आएगा, ये दोनों मुल्कों के दरमियान इंटरेक्शन होगा, जो यूथ हो गए, नए बच्चे होंगे, ये बेहतर एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करेंगे, एक दूसरे के इशू समझेंगे, अप्रिशिएट करेंगे बात चीज़ें, और जहाँ पर डिफर करेंगे पोलाइटली करेंगे।
हम्म।
आप यकीन करें हमारी वो नस्लें बेहतर थीं जो इससे पहले, इससे ये सोशल मीडिया की पहले की जो एज थी, नस्ल थी, वो लोग अभी बेहतर थे, इंडियन पाकिस्तानी अभी भी मिलते थे, वो बैठ के दो चार मिनट गुफ्तगू हो सकती थी, डायलॉग हो सकता था, बातचीत हो सकती। ये सोशल मीडिया की दुनिया में इतनी गंदी गंदी गालियाँ देंगे एक दूसरे को, इतनी गंदी ज़बान इस्तेमाल करेंगे।
नेगेटिव इस्तेमाल ज़्यादा हो रहा है।
आई विश आई विश के सोशल मीडिया जो है इसने ज़्यादा हेटरेट फैलाई है, ज़्यादा नफरत फैलाई है, और जितनी तेज़ी से ये वाक़यात हो, पहले आपको याद होगा बस का ये वाक़या 92 में हुआ, उसके रिएक्शन पाकिस्तान में आया, यहाँ पे आके इन्होंने मंदिर इन्होंने बहुत सारे तोड़े गए, इन्होंने ज़्यादा हमारे यहाँ भी हुई, लेकिन फिर कितना बड़ा अरसा लगा कुछ और वाक़या होने में।
हम्म।
अब तो वहाँ पे डे टू डे बेसिस है, इधर वहाँ पे कोई एक्शन होता है, इधर रिएक्शन आता है, यहाँ का कोई एक्शन होगा वहाँ पे रिएक्शन, एक सेकंड लगता है आपको इस पर ट्विटर पर वीडियो अपलोड के साथ में comment किया, पूरी दुनिया में फैला दिया, उन्होंने फैलाया या हमने फैला दिया।
ट्वीट पे करने पे हम्म।
तो मुझे याद आ रहा है लास्ट बार इसका माउंट बैटन का, मैं उसकी थोड़ी सी पढ़ रहा था, कोई उसकी दो चार चीज़ें, उसका ये ख्याल था जब कहूटा में मैस्कर हुआ ना, वहाँ पे कहूटा में उसने पिंडी में आके किया था फोर्टी सेवन में, उसके बाद वो कन्विंस हो गया था कि ये दोनों जो है ना हिंदू मुसलमान जो हैं ये इकट्ठे इस वजह से नहीं रहना चाहते कि इनकी बहुत सारी चीज़ें नहीं मिलती, सो अगर इनको अलहदा कर दिया जाए तो ये ठीक हो जाएंगे। ये बाकायदा उसकी अंडरस्टैंडिंग थी माउंट बैटन की कि इसलिए भी डिवाइड कर देना चाहिए, दोनों इकट्ठे नहीं रहना चाहते, फेयर इनफ, आप उधर रह लें और और अगर मुसलमान यहाँ पे रह लें, पाकिस्तान में रह लें।
हम्म। आप पाकिस्तान इधर रह लें, अलग अलग हो जाए,
उनकी ये बड़ी अंडरस्टैंडिंग थी जो मैंने दो हज़ार बुक्स में पढ़ी है कि अगर इनको अलग कर दिया जाए तो यहाँ पे हमेशा के लिए हिंदू मुस्लिम मसला जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा।
ये ख़त्म हो जाएगा
उनको ये नहीं पता था ये हज़ार साल पुराना मसला है, ये ना पिछले हज़ार साल में हल हुआ है, ना अगले हज़ार सालों में मुझे ये हल होते नज़र लगले।
और ये हज़ार साल तक आगे चलेगा।
बहरहाल again it's a sad day. अगर हम पाकिस्तानियों ने यही कुछ करना है तो मेरा ख्याल जो कुछ आज आज यहाँ पे किया गया ना, करक में परसों किया गया है, इसका इम्पैक्ट अल्टीमेटली इसके कंसिक्वेंसेज इन लोगों को तो नहीं भुगतने पड़ेंगे, ये इंडियन मुसलमानों को भुगतने पड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
और उनके पास जस्टिफिकेशन आ जाती होती है कि भाई साहब कि अगर अगर हम यहाँ पे कर रहे हैं तो आपके भी जो मुसलमान हैं वहाँ पे वही कुछ हमारे साथ कर रहे हैं।
ये आवाम भुगतती है फिर वो, ये एक पॉइंट आ जाता है।
सो पाकिस्तानियों को बड़ा ज़्यादा केयर की ज़रूरत है, ज़्यादा इनको यहाँ पे बैठ के हौसले की ज़रूरत है।
हम्म।
तो गाइज़ ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म। आप ये वीडियो यहाँ से छोड़कर जा सकते हैं। तो आपने देखा किस तरीके से रॉब क्लासरा एक्सप्लेन कर रहे थे Pakistan की सिचुएशन। हालांकि Rob Klasra one of the best Pakistani journalist में से एक है, आप जानते होंगे शायद ही इन्हें मैं हसन निसार से भी ऊपर रेट करता हूँ। तो इन्होंने बताया कि जो मंदिर था, जो खैबर पख्तूनख्वा में करक में मंदिर था, वो 120 साल लगभग पुराना था और उसमें एक हिंदू संत थे, उनकी समाधि थी। लेकिन यहाँ पर आपको पता होगा कि इस मंदिर को लगभग तीन बार तोड़ा गया है। ये तीसरा अटैक था और इस बार पूरी तरीके से तोड़ दिए गया है। अब Pakistani media में ये ड्रामा हो रहा है, जिसने मंदिर तोड़ा उसे अरेस्ट किया गया। मतलब आप समझ सकते हैं फ़ोटो खींचने वाली जो प्रोसेस होती है वो हो रही है, कुछ दिन बाद वो भी छूट जाएंगे। मंदिर मंदिर तो टूट गया। रॉब क्लासरा और ये आमिर मतीन भारत से इसकी तुलना कर रहे हैं। आपको बता दें कि भारत में भी कुछ दिन पहले जो अटैक हुआ था, एक मज़ार थी या मस्जिद थी जो भी थी, वहाँ से जो लोग निकल रहे थे उन पर पथराव हुआ था। उसके बाद जो भीड़ आई उन्होंने वहाँ पर झंडा को, मतलब जो इस्लामिक झंडा होता है उसे हटाकर भगवा कलर का झंडा फहरा दिया था। तो यहाँ पर डिफरेंट मामला है। हालांकि ये चीज़ भी सही है, यहाँ पर भी अटैक हो रहा है और इसका मेन रीज़न Pakistan ही है, क्योंकि एक्शन का रिएक्शन होता है और बहुत लंबे समय से Pakistan में ऐसी घटनाएं हो रही है, आज से नहीं, लगभग जब से Pakistan बना है तब से हो रही है। और मैं कहूँगा जब से मुस्लिम इन्वेडर्स ने भारत पर हमला किया है, वो बेसिकली मंदिर को सबसे ज़्यादा टारगेट बनाते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, हमारे पास हिस्ट्री के सबूत मौजूद हैं। तो हिंदू भी थोड़ा एग्रेसिव होगा और अटैक करेगा, ये सब एक्शन का रिएक्शन ही हो रहा है और अब वो एक्शन का रिएक्शन दिख रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन Pakistan का मामला टोटली डिफरेंट है। पाकिस्तानी जिस तरीके से इस मुद्दे को डिफेंड करने की कोशिश कर रहा है वो बिल्कुल गलत है। आपको पता होगा पाकिस्तानी यहाँ अपने आप को ऐसा प्रूव कर रहा है जैसे कि ये बहुत दूध से धुले हुए हैं। हालांकि रॉब क्लासरा ने ये बात भी बोली है कि मुस्लिम पूरी दुनिया में हर जगह जहाँ पर कम तादाद में रहता है, मतलब अल्पसंख्यक रहता है, वो चाहता है सेकुलरिज्म, और अगर जैसे ही वो अल्पसंख्यक से ज़्यादा हो जाता है तो वो फिर वहाँ चाहता है, आप समझ सकते हैं, इस्लामिक कानून, सेकुलरिज्म नहीं चाहता है। तो वही कुछ यहाँ पर रॉब क्लासरा ने एक्सप्लेन किया है। ऐसा ही कुछ रियलिटी भी है और रॉब क्लासरा ने इनडायरेक्टली ये सच बोल भी दिया है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, जो 120 साल पुराने हिंदू मंदिर पर Pakistan में हमला हुआ है, उसमें तो आपको क्लियरली पता है Pakistan के हर बच्चे बच्चे का माइंडसेट एक ही है। मैं नब्बे परसेंट लोगों की बात कर रहा हूँ, दस परसेंट थोड़े होते हैं जो कुछ हद तक ऐसा चीज़ों का विरोध करते हैं, लेकिन बच्चे बच्चे का माइंडसेट एक सा ही है, काफिर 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 ही है। मतलब काफिर आप समझ सकते हैं, काफिर को जहन्नुम ही मिलेगी। और इसी का रिएक्शन अब इंडिया में भी आना शुरू हो गया है, क्योंकि अब एक्चुअली में सोशल मीडिया ने इतना एक्सपोज कर दिया है, ये चीज़ें पहले लोगों को पता नहीं थी, अब लोगों को बहुत आसानी से ये चीज़ें पता लगने लगी है। तो इंडिया में जो हिंदू है वो भी ऑब्वियसली इसका एक्शन का रिएक्शन होगा और वो ऐसी हरकतें करने लगे हैं, तो इसमें कोई कोई नई बात नहीं है। और आपको बता दें कि पाकिस्तान में लगभग तीस से चालीस टेंपल ही बचे हैं जो मतलब जिनमें अभी पूजा होती है। बाकी जो टेंपल है वो या तो खंडर बन चुके हैं या तो वहाँ पर पूजा करने की इजाज़त नहीं है, ऐसा कुछ आपको पता हुआ। पाकिस्तान में इस्लामाबाद में एक नया टेंपल बनने वाला था और शमशान घाट बनने वाला था, उसकी नींव भी नहीं भर पाई थी और वहाँ पर उसे तोड़ दिया गया था। तो आप समझ सकते हैं पाकिस्तान बेसिकली क्या है। पाकिस्तान की बात नहीं है, मुस्लिम बेसिकली क्या है, इनके जो अंदर का है पाकिस्तान में जो बसे हुए हैं उनकी सच्चाई सामने आ जाती है, क्योंकि काफिर और पाकिस्तान में ये हिंदू टेंपल बस की बात नहीं है। कुछ दिनों पहले गुरु नानक जी का जो आपको पता है उनकी जो गुरुद्वारा थी उस पर भी हमला हुआ था। और कुछ समय पहले आपको याद होगा टू थाउजेंड थर्टी वगैरह में एक पाकिस्तान के लाहौर में एक बहुत बड़ा बम चर्च में बहुत बड़ा बम हमला हुआ था जिसमें काफ़ी सारे लोग मरे थे। तो ऐसा कुछ पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा होता है, फोर्स कन्वर्जन, ये सब चीज़ें पाकिस्तान में बहुत आम है। तो दोस्तों यहाँ पर करते हैं वीडियो ख़त्म। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर शेयर कीजिए। तबीयत ख़राब है इसलिए बोलने में दिक्कत आ रही है, बहुत ज़्यादा जुकाम है, लेकिन वीडियो अच्छा था तो मैंने सोचा बना दूँ, तो वीडियो एंजॉय कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।